जो काफ़ी हजरात परेशान थे ना यार, रेट जो व्यापारी भी देख रहे थे कि भाई व्यापारी तुम लोगों को भी मैं बोल रहा हूँ, तुम लोग अगर ये समझ लो ना कि माल कमा रहा है और नाजायज़ दाम में हम लोग बेचेंगे तो सुधर जाओ। लेकिन मैं एक और बात बताता हूँ, ये सुन के आप लोगों को अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह खुशी होगी महसूस कि भाई अगर मैं बात करूँ SOHRAB GOTH के मुकाबले में SEASON 2022 Maweshi Mandi Karachi 2022 के बारे में बात करूं कि भाई उसमें कितने आए थे एक महीने के अंदर। इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात पर भरोसा है कि माल आएगा, भरपूर आएगा और जायज़ रेटों में मिलेगा कराची की आवाम को, और व्यापारी भी जो हैं वो नाजायज़ फ़ायदा नहीं उठाएंगे। अब मैं एक और बात बता रहा हूँ कि मैंने SOHRAB GOTH से क्यों कंपेयर करा, ठीक है ना, मैंने मैंने 2022 से कंपेयर क्यों करा। व्यापारियों को पिछले साल पता लग गया कि भाई ये मंडी सिर्फ आखिर के 15 दिन की मंडी है, कराची का बायर सिर्फ आखिर के 15 दिन में आता है और बाइंग करके जाता है। और अब मैं एक बताने जा रहा हूँ कि 18,000 जानवर जो है वो कुछ भी नहीं है। आप लोग बोलेंगे 18,000 जानवर तो बहुत होते हैं, ये क्या बात कर दी दीवाने तुमने यार। तो 18,000 जानवर जो मैं बोल रहा हूँ ना कुछ भी नहीं है, क्योंकि पिछले 2 दिन के अंदर मंडी के अंदर। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत से होंगे। तो माशाअल्लाह से भाई इस टाइम मैं मौजूद हूँ मार्शलिंग एरिया में और बताता चलूँ कि आज अल्हम्दुलिल्लाह नॉर्दर्न बाईपास Mandi Karachi 2024 को लगे हुए पूरे 30 दिन हो गए मुकम्मल। 4 तारीख हफ्ते के दिन जो ट्रक अनलोड करवाया था मैंने, फर्स्ट ट्रक जो था अली भाई का मॉडल कैटल फार्म का, उसको आज पूरा दिन, आज 30वां दिन है उसके, उस लिहाज से अगर देखा जाए तो नॉर्दर्न बाईपास Mandi Karachi 2024 का आज 30वां दिन है और 30 दिन की UPDATE मैं देने जा रहा हूँ आप लोगों को, ब्लॉक्स के हवाले से, रेट्स के हवाले से, TRUCKS के हवाले से, जानवरों के हवाले से। तो अगर मैं पिछले साल से कंपेयर करूँ, और पहले तो पीछे मैं आप लोगों को दिखा दूँ, ये आप लोग फर्स्ट टाइम देख रहे होंगे, मैंने आज से पहले कभी आप लोगों को मनाजिर नहीं दिखाया मार्शलिंग एरिया के। ये मार्शलिंग एरिया जहाँ से तमाम TRUCKS जो है वो एंटर होते हैं पंजाब से, सिंध से, हर जगह से और Maweshi Mandi के अंदर। ये पीछे आप लाइन देख सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अभी तो तकरीबन शाम के मनाजिर हैं ये, लेकिन इस सुबह के वक्त में अल्हम्दुलिल्लाह ये लाइन बहुत लंबी थी, ठीक है ना। तो अब मैं आप लोगों को देने जाता हूँ UPDATE कि भाई अगर बात की जाए TRUCKS की कि भाई नॉर्दर्न बाईपास Mandi Karachi 2023 में यानी पिछले साल एक महीने में कितने TRUCKS आए थे, तो अगर पिछले साल का मुलाहिज़ा किया जाए तो पिछले साल आए थे पूरे पूरे 6000। और अगर अभी की बात की जाए नॉर्दर्न बाईपास Mandi Karachi 2024 के अंदर पूरे एक महीने में कितने TRUCKS आए, तो अभी आए हैं 4700, 1300, 1300 TRUCKS जो हैं अभी फ़िलहाल कम हैं, ठीक है। और अगर मैं अब बात करूं जानवरों की कि भाई नॉर्दर्न बाईपास Mandi Karachi 2023 में यानी पिछले साल कितने जानवर आए थे, तो उसमें आए थे एक लाख पैंतालीस हज़ार, one four five triple zero, one forty five thousand जो थे जानवर आए थे पिछले साल। लेकिन अगर बात करूं नॉर्दर्न बाईपास Mandi Karachi 2024 की कि इस साल कितने आए हैं, तो अभी तक नॉर्दर्न बाईपास मंडी के अंदर 90,000 जानवर जो हैं वो आ चुके हैं। अब जो डिफरेंस है वो डिफरेंस काफ़ी बड़ा है, लेकिन आप लोगों को घबराना नहीं है, मैं बताऊंगा सारी बातें इंशाअल्लाह।
नव फिफ्टी फाइव थाउज़ेंड नब्बे हज़ार जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि इस साल आए हैं। फिफ्टी फाइव थाउज़ेंड का जो है वो डिफरेंस है और काफ़ी बड़ा डिफरेंस है जानवरों में। लेकिन जैसा मैंने आप लोगों को बताया है कि भाई माल की स्पीड हो गई है बहुत तेज़। जहाँ दिन में सौ ट्रॉलर, डेढ़ सौ ट्रॉलर, मैक्स दो सौ ट्रॉलर आ रहे थे, अब अल्हम्दुलिल्लाह पाँच सौ, छः सौ, सात सौ ट्रॉलर्स जो हैं वो दिन में आ रहे हैं चौबीस घंटे के अंदर अंदर। अभी जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि भाई तकरीबन तेरह सौ TRUCKS जो हैं वो कम है पिछले साल के मुकाबले में, और जो अगर मैंने जो जानवरों का बताया आपको कि भाई पचपन हज़ार जानवर कम है। लेकिन मैं एक और बात बताता हूँ, ये सुन के आप लोगों को अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह खुशी होगी महसूस कि भाई अगर मैं बात करूँ SOHRAB GOTH के मुकाबले में, SEASON 2022 Maweshi Mandi Karachi 2022 के बारे में बात करूं कि भाई उसमें कितने आए थे एक महीने के अंदर, तो वो आए थे एक लाख आठ हज़ार। ठीक है भाई, एक लाख आठ हज़ार आए थे और अभी आए हैं नब्बे हज़ार। SOHRAB GOTH के मुकाबले में अगर इस साल की बात की जाए, 2022 के मुकाबले में 2024 की बात की जाए, तो सिर्फ और सिर्फ अट्ठारह हज़ार जानवरों का फ़र्क पड़ता है। और अब मैं एक बताने जा रहा हूँ कि अठारह हज़ार जानवर जो है वो कुछ भी नहीं है। आप लोग बोलेंगे अठारह हज़ार जानवर तो बहुत होते हैं, ये क्या बात कर दी दीवाने तुमने यार। तो अठारह हज़ार जानवर जो मैं बोल रहा हूँ ना कुछ भी नहीं है, क्योंकि पिछले दो दिन के अंदर मंडी के अंदर अठारह हज़ार से ऊपर जानवर आए अल्हम्दुलिल्लाह। पिछले दो दिन में मंडी के अंदर अठारह हज़ार जानवर आए अल्हम्दुलिल्लाह। तो जैसा कि मैंने बताया था कि भाई दो दिन में ये इक्वल हो जाएगा। अब मैं एक और बात बता रहा हूँ कि मैंने SOHRAB GOTH से क्यों कंपेयर करा, ठीक है ना, मैंने मैंने 2022 से कंपेयर क्यों करा। पिछले साल पहला साल था कराची Maweshi Mandi का नॉर्दर्न बाईपास पे, तो व्यापारी व्यापारी हजरात जो थे वो बहुत तेज़ी से आ रहे थे मंडी में कि भाई पहले आके बैठ जाएंगे, पता नहीं कैसी लोकेशन हो, कौन सा प्लॉट हमें ना मिले, कोई अच्छा प्लॉट हमें मिल जाए ना मिल जाए। इसलिए व्यापारी जो थे वो बहुत स्पीड से आ रहे थे पिछले साल, जो एक महीने के अंदर एक लाख पैंतालीस हज़ार जानवर हो चुके थे। SOHRAB GOTH से भी बहुत तेज़ी से आए थे, ये आप लोग जानते हैं बात को, ठीक है। तो अगर हम लोग नॉर्मल देखा जाए, ठीक है ना, नॉर्मल मंडी के लिहाज से सिर्फ और सिर्फ अट्ठारह हज़ार जानवर कम है अभी। जो काफ़ी हजरात परेशान थे ना यार, रेट जो व्यापारी भी देख रहे थे कि भाई व्यापारी तुम लोगों को भी मैं बोल रहा हूँ, तुम लोग अगर ये समझ लो ना कि माल कम आ रहा है और नाजायज़ दाम में हम लोग बेचेंगे तो सुधर जाओ अब, वरना सीन हो जाएगा बैड, मैं बता रहा हूँ तुम लोगों को, क्योंकि सीन सारा यही है, सिर्फ और सिर्फ अठारह हज़ार जानवर कम है अगर SOHRAB GOTH के मुकाबले में। क्योंकि पिछले साल बहुत तेज़ी से व्यापारी आ रहे थे, उनको पता नहीं था कि भाई मंडी किस तरीके की लग रही है, नॉर्दर्न बाईपास पे किस जगह पर जगह है कराची की। और अगर मैं इस तरफ भी दिखाता चलूँ, ये देख सकते हैं आप पीछे भाई माशाल्लाह, यहाँ पर भी ट्रक जो है, ये तमाम ट्रक यहाँ पर चेकिंग कराते हैं, उसके बाद फिर ये अंदर जाते हैं। यहाँ पर गिनती, हाँ बताते चलूँ मैं मार्शलिंग का, यहाँ पर तमाम TRUCKS की गिनती होती है, ठीक है भाई, कि भाई TRUCKS कितने आ गए और जानवर कितना आ गया, फिर उस तरीके से लिखा जाता है और सारी डिटेल फिर बताई जाती है अल्हम्दुलिल्लाह। तो अगर मैंने जैसा आप लोगों को मैंने कंपैरिजन बता दिया, SOHRAB GOTH के मुकाबले में सिर्फ और सिर्फ अट्ठारह हज़ार जानवर जो है वो कम है। तो अठारह हज़ार और अठारह हज़ार से ऊपर जो है वो पिछले सिर्फ चौ अड़तालीस फोर्टी एट आवर्स में मंडी में आए हैं कराची की। तो घबराने की बात नहीं है इंशाअल्लाह। मैंने जैसा बताया था आप लोगों के अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात पर भरोसा रखें आप लोग, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह माल जायज़ रेटों में मिलेगा। और कल जो था हफ्ते की रात को अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी सौदे भी हुए हैं, इंशाअल्लाह मैं वीडियो अपलोड करूँगा।
तो यही अब तक की UPDATE थी। अगर पिछले साल के लिहाज से देखा जाए तो तेरह सौ ट्रॉलर कम है और अगर जानवरों की बात करी जाए पिछले साल के लिहाज से तो पचपन हज़ार फिफ्टी फाइव थाउज़ेंड जानवर कम है। उसकी वजह यह थी पिछले साल व्यापारी बहुत स्पीड से आ रहे थे, उनको पता नहीं था कि भाई नॉर्दर्न बाईपास मंडी कैसी है। वो चाह रहे थे अच्छी जगह पे बैठ गए हैं और मंडी कैसी है, लेकिन व्यापारियों को पिछले साल पता लग गया कि भाई ये मंडी सिर्फ आखिर के पंद्रह दिन की मंडी है, कराची का बाहर सिर्फ आखिर के पंद्रह दिन में आता है और बाइंग करके जाता है। उससे पहले जितने आते हैं वो शपाटा लौंडे आते हैं, देख देख के रेट लगा के भाग जाते हैं। इसलिए व्यापारी इस साल आखिर के पंद्रह दिन में तेज़ी में आ रहे हैं इंशाअल्लाह। मैंने जैसे शुरुआत से बोला था वैसे ही हुआ अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे पिछले सिर्फ दो दिन के अंदर, दो दिन में अट्ठारह हज़ार प्लस जानवर आए। और अगर मैं नॉर्मल कंपैरिजन की बात करूं कि SOHRAB GOTH में कितने आते थे, तो मैंने आप लोगों को बताया कि सिर्फ और सिर्फ अट्ठारह हज़ार जानवरों का फ़र्क है। SOHRAB GOTH में एक महीने के अंदर एक लाख आठ हज़ार आए थे और अभी जो आए अल्हम्दुलिल्लाह वो आए हैं नब्बे हज़ार, सिर्फ और सिर्फ अठारह हज़ार का जानवरों का फ़र्क है। इंशाअल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात पर भरोसा है कि माल आएगा, भरपूर आएगा और जायज़ रेटों में मिलेगा कराची की आवाम को, और व्यापारी भी जो हैं वो नाजायज़ फ़ायदा नहीं उठाएंगे। ठीक है भाई, यही एक महीने की UPDATE थी। और अगर मैं ब्लॉक्स के हवाले से बात करता चलूँ कि भाई ब्लॉक्स कौन कौन से आबाद हो चुके हैं, तो भाई इस टाइम टोटल छः ब्लॉक्स जो हैं वो आबाद हो चुके हैं। तीन जनरल ब्लॉक हैं, पहला के पी के, दूसरा पंजाब, तीसरा सिब्बी जो कि पंजाब के बिल्कुल साथ है। उसके बाद दो वी आई पी ब्लॉक हैं, पहला गोल्डन जो कि I love child building के बिल्कुल सामने वाला है, दूसरा सफ़ायर जो कि पार्किंग से आते के साथ ही उल्टे हाथ पर है, और तीसरा और, और एक जो है वी वी आई पी पट्टी जो कि सिक्स कहलाती है ब्लॉक में मंडी की, वो है रहीम यार खान प्लेटिनम और डायमंड के नाम से बिल्कुल स्ट्रेट अगर आप लोग मंडी में एंटर हो जाएं। और उसके अलावा बलोचिस्तान जो ऊँटों का मैंने आप लोगों को बताया था, और फिर एक वो जो थी बकरा मंडी। तो इस तरीके से आठ ब्लॉक्स जो है इस टाइम नॉर्दर्न बाईपास मंडी कराची 2024 के अंदर आबाद है और फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है, माल इंशाअल्लाह आएगा, भरपूर आएगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात पर भरोसा है इंशाअल्लाह। ठीक है भाई, जज़ाकल्लाह।